हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम हमने आपको CLASS 10 का Chapter 1 REAL NUMBER जो है पढ़ाया था। REAL NUMBER में हमने आपको बताया था कि मैं आपको उसका इंट्रोडक्शंस बताऊँगा, प्राइम नंबर बताऊँगा, कंपोजिट नंबर्स बताऊँगा, divisibility रूल्स बताऊँगा, 2 3 5 6 7 9 10 11 13 17 19 29 से डिवाइड करने के क्या तरीके होते हैं। फिर मैंने बताया था fundamental THEOREM of arithmetics बताऊँगा। देन मैंने बताया था prime factorisation and examples, NCERT के एग्जाम्पल्स बताऊँगा। तो उसमें हमने आपको यहाँ तक that is divisibility rules of 2 3 5 6 7 9 10 11 13 17 19 23 29 तक बता दिया था। Now the next the thing is that we are supposed to reach at this fundamental THEOREM of arithmetics. तो अब हम लोग fundamental THEOREM of arithmetics की तरफ चलेंगे। तो लेट्स स्टार्ट के तो fundamental THEOREM of arithmetics, okay. Now fundamental THEOREM of arithmetics क्या कहता है, लेट अस समझने की कोशिश कीजिए। fundamental THEOREM of arithmetics कहता है every composite number, every composite number, composite number के बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि कंपोजिट नंबर क्या होता था। जैसे 6 है, 20 है, 15 है, यानी ऐसे नंबर जिसके उस नंबर से भी उसमें भाग लगे, एक से भी भाग लगे और इसके अलावा और किसी से भी लग जाए, ठीक है, मतलब उसके 1 और दैट नंबर के अलावा अदर डिवाइजर भी हो। तो कहा ये fundamental THEOREM of arithmetics कहता है कि every composite number can be, can be written as, written as product of prime numbers, prime numbers. ये मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन इस बार मैं अब इसको थ्योरम के नाम से कह रहा हूँ। तो fundamental THEOREM of arithmetics कहता है कि every composite number can be written as product of prime number. Okay, उसके बाद कहने का मतलब ये है, अ, कि जैसे 6 है, सो 6 को आप क्या कर सकते हैं, you can write it is 2 multiplied by 3।
ट्वेंटी है, you can write it's two multiplied by two multiplied by five. देख रहे हैं, छः को दो गुना तीन, दो प्राइम नंबर है, तीन भी प्राइम नंबर है। बीस को two prime number, two prime number, five prime number. तो क्या कर रहा है, एवरी कंपोजिट नंबर या it is every composite number can be written as product of prime numbers. Okay, so product of prime numbers के रूप में किसी भी कंपोजिट नंबर को लिखा जा सकता है। लेकिन उसके साथ क्या कहता है, उसके साथ कहता है एंड, ये थोड़ा समझने वाली बात है, एंड इट्स फैक्टराइजेशंस, यानी जो फैक्टर्स होंगे, factorisations are unique except, except the order in which it is written, which is written. मैं इस चीज को आपको समझाता हूं कि ये क्या कहना चाह रहा है। ये कहना ये चाह रहा है कि जब आपके पास कोई प्राइम, अ, कंपोजिट नंबर है तो उस कंपोजिट नंबर को आप prime factorisation के रूप में तो लिख सकते हैं। जब prime factorisation के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के रूप में लिख सकते हैं, तो दूसरी चीज वो कह रहा है कि उसके साथ ये एक अलग चीज कह रहा है कि इट्स फैक्टर्स आर यूनिक। एक तो ये चीज कहा जा रहा है कि उसका फैक्टर यूनिक है, दूसरा factors are unique, uh, factors are unique except, except the orders in which it is written. Okay, so मैं आपको इसको एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि इसका एग्जाम्पल्स क्या होगा। Let us सी, इसको हम लोग आपको एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। सपोज कीजिए एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे रखा है, जैसे कि से एग्जाम्पल में कहा जा रहा है six. So six can be written as two multiplied by three. Okay, so ये दो फैक्टर्स है।
कहना ये चाह रहा है ये THEOREM कि किसी भी कंपोजिट नंबर को प्राइम नंबर्स के रूप में लिखा जा सकता है और ये जो फैक्टर्स हैं, ये जो फैक्टर्स हैं, ये फैक्टर्स आपस में यूनिक हैं। ओके, सो ये फैक्टर्स आपस में यूनिक होने का मतलब क्या है? ये कहा जा रहा है कि दूसरा कोई फैक्टर्स इसका नहीं होगा, इसके अलावा इसमें कोई फैक्टर फाइव नहीं होगा, सिक्स नहीं होगा, सेवन नहीं होगा, जो भी होगा ये फैक्टर या तो टू होगा या थ्री होगा। अब इसको कहा जाता है except the orders in which is it is written, मतलब पहले दो लिख के तब तीन लिखे हैं या तीन लिख के दो लिखे हैं, ये ऑर्डरिंग भले बदल सकता है लेकिन ये फैक्टर्स जो है ये यूनिक होंगे, ये नहीं बदलेंगे। ना दूसरा एग्जांपल हम लोग बीस का लेते हैं, let us see it is twenty का लेते हैं। So twenty can be written as two multiplied by two multiplied by five. कोई आदमी इसको लिख सकता है two multiplied by five multiplied by two, कोई इसको लिख सकता है five multiplied by two multiplied by two. तो अब ये क्या है, बीस। बीस को हम लोग क्या लिख रहे हैं, दो गुना दो गुना पांच, दो गुना पांच गुना दो, पांच गुना दो गुना दो। अब क्या है कि ये सबसे पहली बात यह है कि ये हमारा बीस है। ओके, ये बीस जो है अब हमारा प्राइम फैक्टर के रूप में एक फैक्टर हमारा दो है, प्राइम नंबर है, दूसरा भी प्राइम नंबर है, ये भी एक प्राइम नंबर है। So prime into prime into prime. तो ये पहला चीज हमारा हो गया कि जो हमारा THEOREM कर रहा है कि कोई भी कंपोजिट नंबर को प्राइम नंबर के प्रोडक्ट के रूप में लिखा जा सकता है। तो हमने प्राइम नंबर के प्रोडक्ट के रूप में तो लिख दिया। अब अगर इसको दूसरा चीज वो कर रहा है एंड that फैक्टराइजेशंस, जो फैक्टर्स है वो यूनिक होंगे, ये दो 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 यही होंगे, इसके अलावा और कोई नहीं होंगे। इसमें सेवन नहीं होगा, सिक्स नहीं होगा, फोर नहीं होगा, इस टाइप का नहीं होगा, मतलब अदर फैक्टर्स नहीं होंगे, ये फैक्टर्स यूनिक होंगे, चाहे इन फैक्टर्स को किसी भी ऑर्डर में लिख दिया जाए। ये ऑर्डर ऐसा हो सकता है कि पहले ये दो लिखा, फिर ये पांच लिख दिया, फिर ये दो लिख दिया, फिर ये पांच यहाँ लिख दिए, दो यहाँ लिख दिए, दो यहाँ लिख दिए, तो ये ऑर्डरिंग चेंज हो सकता है लेकिन ये फैक्टर्स नहीं बदलेंगे। ओके, सो वेरी सिंपल है। हम लोग क्या करते हैं generally, generally what I am saying, आपको क्या करना चाहिए, you should write सबसे पहले स्मॉल नंबर लिखना चाहिए, उसके बाद अगर उसके बाद कोई उससे बड़ा नंबर आता है तो ठीक है, नहीं तो अगर वही नंबर आता है तो वो लिखिए इंटू फाइव लिखिए। मतलब कहने का मतलब क्या है कि we can write it something like एक P one prime number into P two prime number into P three prime number. Okay, so this बीस can be written as two into two into five is equal to P one prime number into P two prime number into P three prime number. और हम लोग एक शर्त लगा देते हैं कि P one is great less than equal to P two, P two is less than equal to P three. यानी कि इस तरह से क्या होगा कि अब जब आप ये चीज लिख देंगे कि P1 सबसे छोटा है, उससे बड़ा P2 है या उसके बराबर है, फिर P2 जो है P3 से छोटा है या, या P2 P3 के बराबर है, जब इस ऑर्डरिंग में लिख दीजिएगा, मतलब कि हम क्या कर रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर्स में लिख रहे हैं, टू टू टू, उसके बाद अगर थ्री आता तो थ्री लिखते, फोर आता, अगर फाइव आता तो फाइव लिखते, सेवन आता तो सेवन लिखते। तो जब ये ऑर्डरिंग कर दिया जाएगा तब अगर ये डिसाइड हो गया कि हम इस सीक्वेंस में लिखेंगे, दैट इज असेंडिंग ऑर्डर में अगर लिखते हैं, असेंडिंग, असेंडिंग ऑर्डर, जिस दिन हमने ये डिसाइड कर दिया कि हमारा नंबर्स यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर का होगा, उस दिन ये यूनिक हो जाएगा। उसके बाद फिर ये ऑर्डरिंग का भी कंसेप्ट खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो पहला चीज जो prime factorisation के एग्जांपल में हमने आपको बताया कि किसी भी कंपोजिट नंबर को प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में लिखा जा सकता है, एक तो ये चीज है। दूसरा ये चीज क्या है कि उसके अगर आपने डिसाइड कर दिया कि हम अपना प्राइम नंबर्स इसी ऑर्डर में रखेंगे, मतलब पहले छोटा रखेंगे, फिर उसके बाद उससे अगला बड़ा रखेंगे, उसके बाद अगला बड़ा, ऐसे ऐसे रखेंगे, तो हमारा ये वे भी एक यूनिक हो जाएगा। इसके बाद इसमें अब कोई चेंजेस नहीं हो पाएगा। ओके, तो लेट्स कम टू 175। एक नेक्स्ट एग्जांपल हम लोग लेने की कोशिश करते हैं, 175। ओके, तो जस्ट अ मिनट, हमारा ये चीज था 175 को हम यहाँ पे लेते हैं। सो 175 को, ओके लेट्स सी, नाउ सी 175। सो 175, ये चीज क्लियर है कि 175 में कितने से डिवाइड कर सकते हैं। 175 को आप सबसे पहले लास्ट में 5 है तो उसको 5 से डिवाइड कर सकते हैं। हम लोग को ये मेथड अपनाना चाहिए, हम लोग को ऐसे इसको घेर देना चाहिए, यहाँ पे हम लोग को लिखना चाहिए 5, मतलब मेरा पहला डिवाइजर 5 है, तो 5 से इसमें आप डिवाइड कीजिए, क्या आएगा? The first thing you will find कि जैसे ही आपने 5 से इसको डिवाइड करेंगे, पाँच तिहाई पंद्रह और पछा पच्चीस, थर्टी फाइव। अब इस 35 को इस ट्री मेथड से अगेन हम लोग 5 से डिवाइड करते हैं, तो now it will become 7। 7 को अगर आप फिर से डिवाइड करते हैं 7 से, तो finally you will get here it is 1।
तो अब आप सोचिए इस ट्री मेथड से what you can write, you can write 175 is equal to 5, ये 5 इंटू ये 5 इंटू ये 7, okay, 5 5 multiplied by 7, okay, सो पचास पच्चीस मल्टीप्लाइड बाई 7, तो क्या है, ये प्राइम नंबर है। Okay, this is prime number, this is prime number, this is prime number, this can be written as 5 square multiplied by 7 raised the power 1. तो what you can say, आप क्या कह सकते हैं, आप कह सकते हैं कि when we, when we factorize, factorize 175, we get, we get only prime factors, prime factors 5 and 7. समझ रहे हैं? जब 175 को आपने prime factorisation किया तो उसके प्राइम फैक्टर्स क्या आते हैं, 5 और 7। हाँ, अब ये पूछा जा सकता है कि 5 और 7 आ रहे हैं तो 5 का पावर क्या है, एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट मतलब पावर, एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट का मतलब क्या होता है, power, power. Exponent of 5 is 2, exponent of 7 is 1। Okay, so इस तरह से आप 175 का prime factorisation कर दिए। सो वेरी इजी है, ये THEOREM भी बहुत आसान था और ये एक, अ, क्वेश्चंस भी बहुत ही इजी तरीके से बना दिया गया। Now if you see, हम लोग, अ, 140 का करते हैं, कम हियर, 140 क्या करना चाहिए मुझे, सबसे पहले मुझे 2 से स्टार्ट करना चाहिए। क्यों? क्योंकि लास्ट में इवन नंबर है, तो 2 से स्टार्ट किया मैंने तो ये बन गया मेरा 70। फिर मैंने इसको 2 से स्टार्ट किया जो है तो बन गया ये 35। फिर मैंने उससे अगला नंबर प्राइम नंबर 5 से किया, फिर ये बन गया मेरा 7, और फिर मैंने 7 को जब किया तो नाउ इट बिकम्स 1। तो अब आपके पास क्या कर सकते हैं, you can say 140 is equal to 2 multiplied by 2 multiplied by 5 multiplied by 7. So this is equal to 2 square multiplied by 5 multiplied by 7. Okay?
तो अब इससे क्या प्रूफ हो रहा है? ये 140 क्या है? कंपोजिट नंबर। ओके, 2 क्या है? Prime number, prime number, prime number, prime number. Okay, so it can be written as P1 multiplied by P2 multiplied by P3 multiplied by P4। यहाँ पे P1 क्या है? P1 is 2, P2 is 2, P3 is 5, P4 is 7। हम लोग क्या सकते हैं? P1 is less than equal to P2, P2 is less than equal to P3, P3 is less than equal to P4। Okay, so ये है हमारा prime factorisation का यूनिक तरीका। यूनिक तरीका क्यों? क्योंकि ये हमारे numbers we have decided to go in the increasing order, पहले 2, 5, 7 ऐसे बढ़ रहे हैं। ओके, तो अगर आपसे कोई पूछता है कि 140 के prime factorisations में कौन-कौन से प्राइम नंबर आएँगे, सो you will say कि 140 का जब हम prime factorisation करेंगे तो मुझे उसमें प्राइम फैक्टर्स आएँगे 2, 5 and 7, and at the same time you will say the exponent of 2 will be 2, 2 का पावर 2 होगा, 5 का पावर 1 होगा और 7 का पावर 1 होगा। ओके, सो ये 2, 5, 7 हमारे प्राइम फैक्टर्स हैं, उनका एक्सपोनेंट है 2, उसका एक्सपोनेंट है 1, उसका एक्सपोनेंट है 1। हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं? We can something like, uh, write like this, P one square into P three into P four, ऐसे भी तो लिख सकते हैं, where P1 is less than equal to P2 is less than equal to P4, P, P3 less than equal to P4, ऐसा लिख सकते हैं। तो ये अब आपके पास तरीका है, मतलब क्वेश्चन समझने का। 156, ओके, सो हम लोग क्या बोलते हैं आपको 156, इसको आप कैसे करेंगे? सो 156 को करने के लिए आपको क्या करेंगे, यहाँ पे prime factorisation 2 से भाग दीजिए। जैसे ही आपने 2 से भाग दिया, 2 सते 14, 2 अठे 16, फिर आपने 2 से भाग दिया, then it is your दो तीन छः, दो नौ अट्ठारह, थर्टी नाइन, फिर आपने 3 से डिवाइड किया, फिर then it is 13, और 13 को अब कोई दूसरा नंबर नहीं है, 13 का prime factorisation 13 ही होगा। So what you can write, you can write 156 is equal to is, uh, equal to 2 into 2 into 3 into 13। Okay, तो 156 के प्राइम फैक्टर्स कौन से हुए? 2 हुए, 3 हुए और 13 हुए। ओके, बट 2 प्राइम फैक्टर जरूर है, लेकिन उसका एक्सपोनेंट भी 2 है, 3 का एक्सपोनेंट 1 है, एक्सपोनेंट मतलब पावर, और 13 का पावर तो यहाँ पे 1 है। ओके, तो इस तरह से ये सवाल आप कह सकते हैं कि 156 का prime factorisation इस तरह से हो सकता है। ओके।
तो आपके पास एक और सवाल है three eight two five this example. जाहिर सी बात है कि इसमें पाँच से भाग लगेगा क्योंकि लास्ट में पाँच है, तो आप इसको स्टार्ट करेंगे पाँच से भाग देना है। जैसे ही आपने पाँच से किया, पाँच सते पैंतीस, उसके बाद बत्तीस, पाँच छह तीस और पचा पच्चीस। ओके, पाँच सते पैंतीस, बत्तीस है तो पाँच छह तीस और फिर पचा पच्चीस। अगेन इसमें पाँच से आप भाग दे सकते हैं, दिस इज फाइव से भाग देने पर क्या मिलेगा, फाइव वन पचा पच्चीस तेईस दिन। अगेन अब आप सोचिए कि इसको किससे भाग दे सकते हैं, तीन से भाग दे सकते हैं। क्यों? तीन पाँच आठ एक नौ, तीनों नंबर्स का जोड़ यहाँ पे डिजिट का जोड़ तीन के टेबल में आता है, इसलिए आप इसको तीन से भी भाग दे सकते हैं। तीन पच्चे पंद्रह और तीन एकम तीन। अगेन ये तीन से इसको भाग दे सकते हैं, this is three, this is seventeen and seventeen का कोई दूसरा आ, ये नहीं होगा, वन पे आके रुक जाएगा। तो अब आप देखिए इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, three eight two five is equal to five multiplied by this five multiplied by 3 multiplied by 3 multiplied by 17. So the factors or prime factors of 3825 are 5, 3 and 7. सिर्फ क्या बोलेंगे, पांच उसका एक फैक्टर है, तीन फैक्टर है और 17 फैक्टर है। But you can write 5 square into 3 का square, uh, sorry, um, we should write something like this, 3 square into 5 का square into 17 raised the power 1. This will be the unique thing, क्योंकि पहले हम छोटा लेंगे फिर उससे बड़ा उससे बड़ा। और यहाँ पर भी sorry we have started with the 5, आपको तीन से ये स्टार्ट करना चाहिए था, तीन आठ ग्यारह दो तेरह पाँच अट्ठारह, ये तीन से डिवाइड हो सकता था, तो we should start like three से हमको स्टार्ट करना चाहिए था। तो थ्री से स्टार्ट करना चाहिए था। दूसरा तरीके से भी बना के दिखा देते हैं आपको, थ्री एट टू फाइव, चूंकि यहाँ पे तीन आठ ग्यारह दो तेरह पाँच अट्ठारह, ये तीन से डिविजिबल होगा क्योंकि ये सभी डिजिट का सम में तीन से भाग लग रहा है। तो we can start with the three. तो अब हमारे पास क्या आने वाला है, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, सात पाँच बारह दो चौदह एक पंद्रह, ये सभी डिजिट का सम तीन से डिविजिबल है, इसलिए तीन से फिर भाग लग सकता है। तो तीन चौका बारह, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह। अब इसमें आप पाँच से भाग दीजिए, सॉरी इसमें चार दो सात, सात पाँच बारह, अगेन इसमें तीन से भाग लग सकता है। So we should start with the three again. Okay, चार तो सात पाँच बारह, तीन से भाग लग सकता है। सो, हम लोग लिखेंगे थ्री वन जा, थ्री थ्री फोर जा, एंड then चार दो, sorry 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 sir तीन से भागने लगा, वेरी सॉरी, ओके, कभी कभी मिस्टेक्स हो जाते। सो कम here, ये चार दो छः पाँच ग्यारह है तो उसमें तीन से तो भाग लगेगा नहीं, तो पाँच से भाग लगेगा, पाँच से हम लोग भाग दे रहे हैं, पाँच अट्ठे चालीस और फिर पचा पच्चीस, ओके। फिर हम लोग पाँच से भाग दे सकते हैं, दिस इज पाँच से, देन इट इज सत्रह, और सत्रह का तो फाइनली सत्रह से भाग देके हमारे पास वन आ गया। So three eight two five is equal to this is three into three into five into five into seventeen. So this is three square into five square into seventeen raise the power one. So अड़तीस सौ पच्चीस जो एक कंपोजिट नंबर था, इस कंपोजिट नंबर को हम लोगों ने prime factorisation के रूप में लिखा है, जिसमें first prime factor is three, five and seventeen. तीन का पावर दो है, पांच का पावर भी दो है और सत्रह का पावर एक है। ओके, सो ये सब टेक्निक्स है और ये दिस आर द एप्लीकेशंस। मैंने आपके कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश किया कि हमारा fundamental THEOREM ऑफ arithmetics क्या कहता है। Fundamental of THEOREM of arithmetics हम लोग को कहता है कि किसी भी कंपोजिट नंबर को you can write in the product form of prime numbers. हो सकता है वो प्राइम नंबर्स रिपीट हो रहे हो। अब ऐसा नहीं है कि अब अगर जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर बीस था तो एक आदमी बोलेगा सर इसको चार गुना पांच लिख दीजिए, ठीक है, कि लेकिन ये पांच तो प्राइम नंबर है, I accept कि this is prime number but this is not prime number. Okay, हमको प्राइम नंबर के रूप में लिखना है तो हमको इस चार को फर्दर तोड़ना पड़ेगा two into two. Okay, prime number ही होना चाहिए, prime into prime into prime. Prime numbers बढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, prime into prime into prime हो सकता है दोनों प्राइम बराबर हो, उसे कोई दिक्कत नहीं है, बट हमें any composite number has to be written in the product of prime numbers. कोई मुश्किल नहीं है, ये fundamental THEOREM ऑफ arithmetics कहता है, कोई बड़ा चीज तो नहीं है, वेरी सिंपल है। और अब क्या है कि उसमें एक शर्त लगा दिया गया कि ये फैक्टर्स यूनिक होंगे, मतलब अगर जैसे बीस में दो दो पांच होगा तो दो दो पांच ही होगा, चाहे उसको आप दो को इधर रख दीजिए, पांच को बीच में रख दीजिए, दो को इधर रख दीजिए, लेकिन जब भी हो ये यही तीन फैक्टर्स होंगे, मतलब ये यूनिक होंगे। तरीके इनके अलग अलग हो सकते हैं, दो इधर हो जाए, पांच बीच में हो जाए, दो इधर हो जाए, लेकिन अगर आपने डिसाइड कर दिया कि पहले छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, तब तो यूनिक ही होगा, दो दो पांच, two into two into five. तो ये हमारे लिखने के तरीके हैं, prime factorisations का तरीका है, और ये हमारा क्या था, fundamental THEOREM ऑफ arithmetics. इसका प्रूफ तो हम लोगों ने आपको नहीं बताया, we just explained you on the basis of example. Proof higher classes में पढ़ेंगे और बहुत मुश्किल नहीं है, जब आप हायर क्लासेस में ट्वेल्थ वगैरह में जाएंगे तो वेरी सिंपल फंडा मैथमेटिकल इंडक्शन से इसका प्रूफ आपको मिल जाएगा, लेकिन अभी हम उसको आपको नहीं बताएँगे। Don't be confuse, but very simple है। जब ट्वेल्थ में जाएँगे तो देख लेंगे, अरे सर इतना आसान था उसी दिन बता देते। अभी नहीं, अभी जस्ट आप समझिए कि इसको प्राइम फैक्टर्स के रूप में लिखा जा सकता है। ओके, सो अब हम लोग चलते हैं अपने अगले पड़ाव पर। अगला पड़ाव मेरा क्या था, इफ यू रिमेंबर, हम लोगों ने prime factorisation के बाद, मतलब fundamental THEOREM ऑफ arithmetics बताने के बाद हमने बताया था कि हम आपको उसका कुछ एग्जाम्पल्स बुक के लेंगे, हम उसके एप्लीकेशंस बताएँगे। एप्लीकेशंस में हम आपको एक एलसीएम बताएँगे, हम आपको उसका एचसीएफ बताएँगे। उससे पहले हम किताब के कुछ सवाल आपके सामने करना चाहते हैं या करके आपको दिखाने जा रहे हैं। ओके, हेलो, हाँ, तो अब आपके सामने हम लोग ये बता रहे हैं CLASS 10 का maths NCERT chapter 1 real number में फर्स्ट क्वेश्चन एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 1.1 का पहला क्वेश्चन आपके सामने हम बताने जा रहे हैं। क्वेश्चन है कि 140 को 140, 140 को आपको product of its prime factors लिखना है। 140 को its product of prime factors लिखना है, तो कैसे लिख सकते हैं आप? 140, okay, 140 is equal to, this is something like this, 140, इसको आप 2 से 2, यहाँ पे आ जाएगा आपका 70, अगेन इस 2 35, देन 5 7। So 140 is equal to 2 into 2 into 5 into 7। ये क्या हुआ आपका? ये हो गया आपका product of its prime factors 140 को। Express each number as product of prime factors. 140 को हमको लिखना है, तो 140 2 into 2 into 5 into 7। Okay, very simple, बहुत ही आसान है। ओके, सो अब हम आपको जैसे यहाँ पे भी बता देते हैं आपको।
यस, उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया है ये। इस two raise power two into five into seven आसान है, बहुत ही आसान है। सो, अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, वो क्वेश्चन है 156। सो 156 के लिए आप क्या कर सकते हैं भाई? 156, ओके, तो योर 156 अगर आप इसको 2 से डिवाइड करते हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था, दिस बिकम 78। अगेन इसको आपने 2 से डिवाइड किया तो ये आपको हो गया 39, इसको फिर 3 से डिवाइड किया तो this becomes your 13। Okay, so हम लोग क्या कर सकते हैं, 156 is equal to 2 into 2 into 3 into 13। So 2 का स्क्वायर इंटू 3 का पावर 1 गुना 13। ओके, सो प्राइम फैक्टर्स के रूप में ये चीज आ गया। फाइन, कोई दिक्कत नहीं है, वेरी सिंपल है। ये देखिए, ये तो ये भी आपके सामने दिख रहा होगा। फाइन, देन चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने 3825। ओके, सो 3825 के लिए आपको क्या करना है, जैसे three eight, 3825 इसको आप क्या करेंगे, अगर अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था लेकिन फिर से बता रहा हूं, 8 3 11 2 13 5 18, 3 से भाग लग सकता है। सो इसको आप 3 से डिवाइड कीजिए। तो 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन सत इक्कीस एंड तीन पचे पंद्रह। फिर अगेन सात पाँच बारह दो तेरह और एक, सात पाँच बारह दो चौदह एक पंद्रह, तीन से भाग लग सकता है। फिर 3 से कीजिए, तीन चौका बारह, चार सौ पच्चीस, चार दो छः और पाँच ग्यारह। अब 3 से भाग नहीं लगेगा, अब इसको 5 से भाग लग सकता है, लास्ट में 5 है तो ये कितना हो गया, पाँच अट्ठे चालीस, पचास पच्चीस। फिर आप इसको भाग दे सकते हैं पाँच से, अगेन ये दिस इज 17। सो इस तरह से कितना आ गया, 3825 is equal to 3 into 3, एक ये 3 गुना ये 3 गुना 5 गुना 5 गुना 17, तो 3 गुना 3 गुना 5 गुना 5 गुना 17, तो this is equal to 3 square into 5 square into 17। Okay, सो ये हो गया हमारा prime factorisation of three eight two five. Fine, समझने में भी आसान है। ओके, तो फाइनली हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं। अब अगला सवाल, अगला सवाल आपको 505, ओके, 5005। यहाँ देखिए, अब ये सवाल को थोड़ा समझना पड़ेगा आपको। अब मैं बता रहा हूं कि ये है मेरा 5005। अब आप बताइए कि इस नंबर में कितने से भाग लग सकता है? भाई इस नंबर में तो दो से भाग नहीं लगेगा क्योंकि लास्ट में इवन नंबर नहीं है। तीन से पांच जीरो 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 पांच, ये दस हो गया, तो पांच जीरो जीरो पांच दस हुआ, दस में तीन से भाग नहीं लगेगा, तीन से भी नहीं लगेगा, हाँ पांच से लग सकता है क्योंकि लास्ट में पांच है। So we should try with the five, पांच से इसको भाग लग सकता है। तो पांच एकम पांच जीरो जीरो एक। अब आइए, अब इस नंबर को ध्यान से देखिए, वन जीरो जीरो वन, क्या इसमें आपको दो से भाग लगेगा? नहीं लगेगा, क्योंकि लास्ट नंबर आपका इवन नंबर नहीं है। लास्ट नंबर में जीरो टू फोर सिक्स होता था तो भाग लगता था, अब तो यहाँ पे लास्ट में वन है तो नहीं लगेगा। अब तीन से भाग देते हैं तो एक और जीरो जीरो एक सबको जोड़ते हैं तो दो होता है, तो उसमें भी तीन से भाग नहीं लगेगा। अरे भाई तो क्या कर सकते हैं, तीन से नहीं लगा और दो से नहीं लगा, पांच से ट्राई करते हैं। देखो दो से तो भाग नहीं दे पाए, तीन से भी भाग नहीं दे पाए, अब हम लोग पांच से ट्राई करते तो लास्ट में जीरो या फाइव नहीं है तो पांच से भी भाग नहीं दे पाएंगे, बहुत मुश्किल है भाई। सो लेट्स ट्राई, सेवन से भाग लग सकता है कि नहीं लग सकता है? सात से भाग लगने का रूल याद है आपको? क्या बताया था मैंने? सात से भाग लगने के रूल अगर आपको नहीं याद है तो मेरा पिछला वीडियो लेक्चर देखिए, जिसमें हमने आपको सभी नंबर्स में कैसे कैसे प-, पांच से, सात से, नौ से, ग्यारह से, तेरह से, सत्रह से, उन्नीस से, तेईस से, उनतीस से, ये सब भाग देने के टेक्निक्स बताए थे। हाँ, तो सात से भाग देने का टेक्निक किसी को याद है कि मैंने क्या बताया था? सात से भाग देने का टेक्निक जैसे 91 है, तो मैंने बताया था कि अगर इस नंबर में सात से भाग लगने वाला होगा तो उसके रूल्स ये हैं कि इसके लास्ट को हटाकर इसको दो से गुना करके और यहाँ घटा देते हैं। सो देखते हैं कितना सात आता है। 91 सात से भाग लग सकता है क्योंकि ये सात के टेबल में आ रहा है। ठीक उसी तरह यहाँ ट्राई कीजिए। इस अगर क्या आप ये सोच सकते हैं कि इस एक सौ एक, ए, ए, एक हजार एक में सात से भाग लगेगा कि नहीं लगेगा, उसके लिए आपको क्या करना चाहिए?
उसके लिए आपको इस एक को पहले यहाँ से हटा दीजिए और इसको हटाइए तो इसका डबल कर लीजिए और डबल करके यहाँ घटाइए, दो यहाँ घटा दिया हमने, 98, यस 98 में सात से भाग लगता है, हम लोग जानते हैं चौदह सते अंठानवे, चौदह का पहाड़ा पढ़ेंगे तो फोर्टीन सेवन जा होता है। ओहो, इसका मतलब अगर इसमें सात से भाग लगता है तो इसमें भी सात से भाग लगेगा, गारंटी। तो इसलिए अब आप चलें, सात से भाग लगने वाला है, इसमें सात से भाग दीजिए। सात से जब भाग दीजिएगा तो सात एकम सात, तीन, सात चौका अट्ठाईस, फिर यहाँ पे आपका दो, सात तिरका इक्कीस। ओके, देख रहे हैं, देख रहे हैं, भाग तो लग गया इसमें, सात से भाग देने पर भाग लग गया। अब आइए, अब इस नंबर पर आइए, 143, दो से भाग नहीं लगेगा, लास्ट में इवन नंबर नहीं है। तीन से चार एक पाँच और तीन आठ, उसमें भी नहीं लगेगा, तीन से भाग नहीं लगेगा क्योंकि वो टेबल सबका सम तीन में आना चाहिए था। पाँच से भाग, पाँच से पाँच, लास्ट में पाँच या जीरो नहीं है तो पाँच से भाग नहीं लगेगा। अब आइए, क्या सात वाला रूल लगेगा? ये तीन को हटाए, तीन दूनी छः, इसमें घटाए, चौदह में से छः घटाए आठ, वो भी नहीं लगेगा। तो क्या लगेगा? उसके बाद सोचिए, नौ से भी नहीं लगेगा, दस से भी नहीं, ग्यारह से ट्राई कीजिए। ग्यारह से ट्राई करने का रूल्स बता रहे थे हम आपको कि अगर 143 है और 11 से भाग लगने वाला अगर होता तो उसका रूल था सिर्फ इसको हटा के और यहाँ पे घटा के, हटा के घटा दीजिए। ओ ग्यारह आया, भाग लगेगा, ग्यारह से भाग लगेगा इसमें, तो आप इसमें ग्यारह से भाग दे सकते हैं। बढ़िए बढ़िए बढ़िए, ग्यारह से इसमें भाग दीजिए, ग्यारह से भाग देंगे तो हो जाएगा ग्यारह एकम ग्यारह और उसके बाद तैतीस, ग्यारह तीन तैतीस। ओके, तो अब आप बोल सकते थे कि five zero zero five is equal to five eight two seven into eleven into thirteen. ये सब जो आपको डिवाइड करने का टेक्निक्स बताया गया था, किस लिए बताया गया था? ये सब डिवाइड करने का टेक्निक इसलिए बताया गया था डिवाइजर्स का इसके पहले वाले वीडियोस में, पहले वाले लेक्चर में, ताकि आप जान सके जब इसको prime factorisation के रूप में जब लेकर आएँगे तब आपको समझ में आएगा कि हाँ ये सब चीजें यूजफुल थी जो है। ओके, सो अब हम लोग आगे फिर से प्रोसीड करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ रहा है। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग चलते हैं आगे। अगला सवाल, ओके ये यही सवाल है, टक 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 टक, ये सवाल यहाँ से इनको हटाओ भाई, ये सॉरी, हम्म।
तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया कि five zero zero five is equal to five into seven into eleven into thirteen. अब हम लोग अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ओ जी, अगला सवाल seven four two nine, seven four two nine, मैं भी आप ही के सामने प्रैक्टिस करूंगा। सेवन फोर टू नाइन, चलिए देखते हैं कि क्या हो सकता है इनका। बोलिए, दो से भाग, दो से भाग नहीं लगेगा। अब तीन से ट्राई करते हैं तो सात चार ग्यारह, सात चार ग्यारह, ग्यारह नौ बीस, दो बाईस या नौ दो ग्यारह, हाँ, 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 हाँ। तीन से भी भाग नहीं लगने वाला है क्योंकि सात चार ग्यारह, दो तेरह और नौ बाईस, बाईस में तीन से भाग नहीं लगता है। पांच से भी भाग नहीं लगेगा क्योंकि लास्ट में पांच या शून्य नहीं है। तो अब हम लोग ट्राई करते कि क्या इसमें सात से भाग लगेगा या नहीं। तो उसका क्या रूल था? सात से भाग लगने का रूल ये था कि इस नौ को यहां से हटाकर इसको डबल से गुना करके यहां से घटा देते थे। तो ये हो गया बारह में से आठ गया चार और तीन में से एक गया दो, जैसे सात। फिर भी नहीं समझ में आया तो इस चार को फिर से हटाए, डबल किए, यहाँ पे आठ लिखे, फिर से घटा दिए, बहत्तर में से आठ गया तो चौंसठ, चौंसठ में सात से भाग नहीं लगेगा। फेल हो रहा है, सब फेल हो रहा है जी। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा सात से भी भाग नहीं लग पाएगा। तो अब सात से नहीं भाग लगेगा तो नौ से, चार सात चार ग्यारह दो तेरह नौ बाईस, नौ के टेबल में नहीं आता है तो वो भी फेल। तो अब कुछ करिए भाई, ग्यारह के रूल पर आइए। तो सेवन फोर टू नाइन ग्यारह के लिए था, इसको हटा के यहाँ पे सिर्फ घटा देते थे। तो बारह में से नौ गया तीन, ये हो गया तीन, ये हो गया सात। फिर इसको हटाइए, यहां से घटाइए सत्तर, ये भी ग्यारह के टेबल में नहीं आया, ग्यारह भी फेल हो गया भाई। अब क्या करें, अब कुछ दिमाग काम नहीं कर रहा है जी। तो अब क्या कीजिए कि तेरह पे ट्राई कीजिए कि भाई तेरह से इसमें भाग लगेगा कि नहीं। तो तेरह के लिए क्या बताया गया था, अगर आपको याद हो कि तेरह के लिए हमने क्या बताया था। तेरह के लिए हमने बताया था कि सेवन फोर टू नाइन है, तो तेरह के लिए मैंने बताया था कि लास्ट का नंबर जो था उसको हटाइए और इसको चार से गुना कीजिए और इसको लाके इसमें जोड़ दीजिए।
तो ये हो गया आठ, चार तीन सात सात। फिर इसको हटाइए, चार से गुना कीजिए और फिर लाके इसमें जोड़ दीजिए। क्या ये तेरह के टेबल में आता है? नहीं आता है। सो, अब तक तो हुआ कि भाई देखो मैं आपके सामने ट्राई कर रहा हूँ, कोई ऐसा नहीं बोलना कि सर अब तो जमाना आ गया है, लोग देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, रट लेते हैं, वैसा नहीं है। देखिए दो से नहीं भाग लगा, तीन से नहीं लगा, सात से नहीं लगा, नौ से तो लगेगा ही नहीं। फिर आपके सामने वी ट्राइड कि भाई आ, तब जो है ग्यारह से लगा कि नहीं, ग्यारह से भी लगाने का ये रूल ट्राई किया, नहीं हुआ। अब तेरह से लगाने का रूल अप्लाई किया कि इसको हटा के चार से गुना करके जोड़ दिया जाता था, तो यहाँ पे हम लोग चार तीन दो छः आठ हुआ, सात दस, फिर इसको हटाया, बत्तीस किया, यहाँ जोड़ा नौ दस, इतना एक सौ नौ में भी तो भाई तेरह से भाग नहीं लगता है। तो अब क्या करें, क्या करें? तो अब चलिए तेरह के बाद अब हम सत्रह पे ट्राई करते हैं। सत्रह का कहानी अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि सत्रह के लिए क्या किया जाता है कि लास्ट डिजिट को हटा के उसको पाँच से जोड़ करके और घटाया जाता था। तो यही ट्राई करता हूं भाई सत्रह के लिए सात चार दो नौ, इसको हटाया, इसको पाँच से गुना किया और यहाँ ले आके घटाया, तो नौ पचे पैंतालीस, इसमें से हम घटा रहे हैं। बारह में से पाँच गया सात और तेरह में से चार गया नौ, छः, फिर से इसको हटाया और पाँच से गुना किया और फिर ले आके घटाया, पाँच सते पैंतीस, घटा तो कितना, पैंतीस घटाए तो घट के हो गया चौंतीस। वाह, चौंतीस में सत्रह से भाग लगता है, पता चल गया जी, पता चल गया। इसमें जो है ना, इसमें सत्रह से भाग लगेगा। मैंने तो अपने मेथड से ट्राई कर लिया, देखिए दो से नहीं लगा, तीन से नहीं लगा, पाँच सात नौ ग्यारह तेरह तक नहीं लगा, तो सत्रह से भाग लगेगा, ये गारंटी हो गया। क्योंकि सत्रह से भाग लगने का टेक्निक क्या बताया था, लास्ट नंबर को हटाइए, पांच से गुना कीजिए, ले आके घटाइए, ऐसे करके देखा मैंने, यस। तो अब चलिए इसको सत्रह से भाग देते हैं, पता चल चुका है, ठीक है। आइए सेवन।
हम्म, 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 सेवन फोर टू नाइन में सत्रह से भाग लगेगा, कितना आएगा? सत्रह चौके अड़सठ, तो यहाँ पे हो गया छः दो नौ सत्रह ती, जस्ट एक मिनट, हो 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 हो, आजा भाई, सेवन फोर टू नाइन सत्रह चौके अड़सठ, यहाँ पे हो गया छः बासठ, सत्रह तिया इक्यावन, ग्यारह उन्नीस, सत्रह सत्ते सत्रह चक एक सौ दो, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, वाह cancel, four thirty seven. So you can write this is something like I will be writing here seven four two nine. इसको अगर आप सत्रह से यहाँ पे भाग देते तो यहाँ आता आपको चार तीन सात। अब आइए चार तीन सात, चार सौ सैंतीस। तो ये चार सौ सैंतीस में अब किससे भाग लगेगा? क्या इस चार सौ सैंतीस में उसी रूल से चलें तो क्या फिर सत्रह से भाग लगेगा कि नहीं लगेगा? सात को हटाइए, पाँच से गुना कीजिए और यहाँ घटाइए, तो तैतालीस में से पैंतीस घटेगा तो आपके पास कितना आ जाएगा? आठ आ जाएगा, नौ, सत्रह से भाग नहीं लगेगा। तो अब आपके पास fundamental है उन्नीस के लिए। उन्नीस के लिए मैंने क्या बताया था कि उन्नीस से अगर ट्राई करना है कि क्या इस नंबर में उन्नीस से भाग लगेगा कि नहीं, तो इस नंबर को हटा के और इसको दो से गुना करके यहाँ जोड़ देना था। चार तीन सात, चार एक पाँच, ओ संतावन, उन्नीस तिया संतावन, उन्नीस से भाग लगने वाला है। तो चार सौ सैंतीस को उन्नीस से भाग दे सकते हैं, उन्नीस दूना अड़तीस, पाँच आया संतावन, उन्नीस तिया संतावन। ओके, सो दिस इज उन्नीस से भाग लगेगा और इसमें आपको तेईस। तो आप बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि sir seven four two nine, seven four two nine is equal to seventeen into nineteen into twenty three, ये होगा।
This is the prime factorisations. ठीक है, थोड़ा सवाल बनाने में आपको टाइम लगा है नो डाउट, लेकिन अब आपको ये चीज़ समझ में आ गया है कि कैसे जो है जब हम लोग को अगर ये सवाल को बनाना होता है तो कैसे ट्राई करना पड़ता है, मेहनत होता है, मुश्किलात सामने आएँगे लेकिन घबराना नहीं है। टेक्निक्स अगर याद है तो you will find the result, और रिजल्ट आपके सामने है। मैंने कोई किताबों से देख के, कोई कुंजिका देख के नहीं ये बनाया, आपने मन से ट्राई किया, ट्राई करने से बना है। Seventeen into nineteen into twenty three. मेहनत करना पड़ेगा, मेहनत से जी चुराइएगा तो नहीं होगा। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं। हाँ, ये थोड़ा सा आप देख लीजिए जस्ट। देखिए एक्चुअली ये मैंने थोड़ा सा आपके मेमोरी रिवाइज के लिए बताया था। अगर आप चाहें तो इसको लिख लीजिए फटाफट फटाफट जो है अपने कॉपी में लिख लीजिए। सो देखिए जैसे ये किसी नंबर को अगर सात से अगर भाग लगना हो तो multiply unit digit by two, last number को दो से गुना करके, बताया था ना, लास्ट को हटाइए दो से गुना करके घटाइए, वही करें कि लास्ट का मतलब यूनिट डिजिट को दो से गुना करके subtract from the remaining numbers, add या सब्सट्रैक्ट, तो यहाँ पे सब्सट्रैक्ट करना है, subtract from the remaining number, यानी कि लास्ट वाला को जैसे इसको हटा के दो से गुना करके इसको घटाते थे, तो यहाँ पे ये देखिए। उसी तरह अगर ग्यारह से करना है तो मल्टीप्लाई द यूनिट डिजिट, मतलब लास्ट नंबर को सिर्फ एक से मल्टीप्लाई करके घटा दीजिए, किससे घटाइए, बचे हुए से घटाइए। उसी तरह तेरह से करने के लिए, सत्रह से करने के लिए, उन्नीस से, तेईस से, उनतीस से, इकतालीस का भी मैंने बताया है। लास्ट डिजिट को चार से गुना कीजिए और subtract from the remaining numbers. अगर आपके पास जीरो या इनके मल्टीपल्स आ जाते हैं सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उनतीस, उन्नीस, तेईस, उनतीस, इकतालीस, इक्के, तो आपको वो नंबर में उस नंबर से भाग लगेगा। ओके, सो ये एक समरी है, you can remember, you can write this. ये बहुत ही जबरदस्त टेक्निक है, बहुत जबरदस्त technique, you can't imagine the power of this things, कि कैसे कैसे हम लोग इस पे मदद करके आगे बढ़ते हैं। Okay, so let's move for the further. Okay, hmm, देखिए अब मैं आ गया हूं उस जगह पे जहां पे मैं आपको बताने वाला था कि आपके Fundamental THEOREM of arithmetics का क्या एप्लीकेशंस है। पहला एप्लीकेशंस मैंने आपको बताया, fundamental THEOREM of arithmetics का पहला एप्लीकेशंस मैंने बताया आपको prime factorisations निकालने के लिए। prime factorisations तो आपने देख ही लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसका अगला एप्लीकेशंस आने वाला है एलसीएम और एचसीएफ निकालने के लिए। क्या करने के लिए? एलसीएम और एचसीएफ निकालने के लिए उसका एप्लीकेशंस आने वाला है। तो ये अब आपके सामने आने वाला है find LCM and HCF. But मैं आपको कहता हूँ कि अब इस क्लास को होते होते लगभग 50 मिनट हो गए हैं। सो इस जगह पे हम आपको रोकेंगे। आप अगले लेक्चर्स में, अगले वीडियोस में अब हमारे उस prime fundamental THEOREM of arithmetics का fundamental THEOREM of arithmetics, arithmetics का अगला एप्लीकेशंस जानने के लिए, अगला एप्लीकेशंस, और वो एप्लीकेशंस क्या, एलसीएम और एचसीएफ कैसे निकाला जाता है, इसके जानने के लिए आप अगला वीडियो देखिए। अगले क्लास में मिलेंगे और जबरदस्त जबरदस्त तरीके से जो है अगला क्लास होगा, अगला एक अगेन वीडियोस आपको मिलेगा। सो तब तक के लिए मैं आपको बोलूँगा कि अब तक जो कुछ भी आपने पढ़ा है उसको रिवाइज कीजिए। होपफुली अगले एक या दो क्लासेस में आपका ये REAL NUMBER चैप्टर जो CLASS 10 का है ख़त्म हो जाएगा। फिर हम लोग अगले चैप्टर्स की तरफ चलेंगे। ओके, तब तक आप जो कुछ भी पढ़ाया गया उसको रिवाइज कीजिए और रिवाइज करके फिर अगले लेक्चर्स का वेट कीजिए। Thank you.